कल की शानदार तेजी के बाद आज शुरुआत करने के लिए दुनिया भर के बाजारों से हल्की सुस्ती के हैं संकेत और सुस्त शुरुआत होने पर क्या होना चाहिए एक्शन, कुछ करें खरीदारी या फिर करें मुनाफा वसूली। आज की शुरुआत तो ठीक है, अंत कहाँ होगा और ऐसे में क्या होनी चाहिए आपकी स्ट्रेटजी, इस पर रहेगा खास फोकस। स्वागत है आप सबका share bazaar live में। नमस्कार, मैं हूं anil singhvi।
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। जबरदस्त एक्शन बाजार में पिछले कुछ दिनों का बना हुआ है, बट आज थोड़े सुस्त ग्लोबल मूड माहौल के बीच हमारे बाजारों की चाल कैसी रहेगी ये जानना है जरूरी। आ, बताएं सर, पहले तो आज के ट्रिगर्स क्या कह रहे हैं बाजार के लिए?
ट्रिगर्स ठीक है दीप, ऐसे कोई खराब ट्रिगर्स बहुत हों ऐसा नहीं है।
जी।
हाँ, तोड़ फोड़ बढ़िया तेजी वाले ट्रिगर्स भी नहीं, लेकिन लगातार सातवें दिन डाउ हरे निशान में जाकर बंद हुआ। अब और इससे क्या ज़्यादा चाहते हो आप? लगातार आठ दिन से आपका नैस्डैक ऊपर बंद हो रहा है, वहाँ से भी अच्छे संकेत ही हैं।
नैस्डैक भाग रहा है, बिल्कुल
बजाज फाइनेंस ने बड़ा वन बिलियन डॉलर का क्यूआईपी लॉन्च किया है, ये एक बड़ी खबर है आज ये स्टॉक के लिहाज से।
लॉन्च किया, बिल्कुल।
और निफ्टी में पावर ग्रिड और वायदा कारोबार में एक दो तीन चार नहीं पूरी दस कंपनियों के रिजल्ट है, तो very very busy day results के लिहाज से आज आपके लिए है ही। तो ये सारे ट्रिगर्स तो आपको आज ध्यान में रखने ही रखने। इसके अलावा मुंबई और दिल्ली में जो प्रदूषण को लेकर समस्याएं बढ़ रही हैं, फैल रही हैं, उसका असर आप आते हुए मार्केट पर भी अब धीमे धीमे देखेंगे। ये संकेत साफ आते हुए दिख रहे हैं। तो एक ये भी बड़ा ट्रिगर कुछ सेक्टर्स के लिए, कुछ स्टॉक्स के लिए बनता हुआ दिख रहा है।
और हमारी आवाज़ तो आपको हिंट दे ही रही है कि किस तरह का मुंबई में प्रदूषण इस समय इम्पैक्ट सबके लिए आते हुए दिख रहा है। जी, एक रिपोर्ट कह रही है कि पाँच में से चार लोग बीमार हैं पूरे शहर में, मतलब अस्सी परसेंट लोग प्रभावित हैं इस समय जो पोल्यूशन और डस्ट के हाल है शहर में।
ये वैसे वैसा हो गया एफ एन ओ ट्रेडर्स की तरह दस में से नौ लॉस करते हैं, ढूंढो वो एक कौन है, पांच में से चार में से कौन बचा है <laughs> वो ढूंढो, हाँ कैसे बचा है और क्यों बचा है।
हाँ, वैसे लॉस करते हैं, वैसा ही हो गया। एग्जैक्टली, कैसे बचाइए बताओ,
<coughs> लेकिन जोक्स अपार्ट, पूरे न्यूज़ रूम में भी आप हमारी टीम में देखेंगे आजकल कोई फ़ोन पर उठा के हेलो नहीं बोलता,
बुरा हाल है। <laughs> खास के बोलता है,
<laughs> आवाज़ भी देनी होती तो जो पुराने ज़माने में बड़े बुजुर्ग करते थे, खांस की सिग्नल देते थे, आजकल वही वही पुराना ज़माना आ गया एकदम।
हाँ वैसे ही कम्युनिकेट करना पड़ता है।
हाँ, वैसे कम्युनिकेशन हो रहा है आजकल भी। चलिए, सब ठीक होंगे, जल्दी होंगे। प्रदूषण भी अपने अपने हिसाब से आप जो कर सकते हैं प्रदूषण को नियंत्रण में लाने के लिए वो ज़रूर करें, कोशिश करें, अपना जितना भी छोटा बड़ा योगदान दे सकते हैं वो करना चाहिए।
एब्सोल्युटली सर। बताएं सर, आज वैसे ट्रिगर्स हमारे दिखा रहे हैं तीन डोमेस्टिक फैक्टर्स पर ज़्यादा फोकस है, सिर्फ एक ग्लोबल फैक्टर आ रहा है। तो सवाल एक बार थोड़ा ग्लोबल समझना है और फिर उसका इंपैक्ट हमारे बाजारों पर सवाल है। वैसे तो यूएस में कल छठे दिन तेजी आई है डाउ पर, सातवें दिन नैस्डैक पर, बट उतना कन्विंसिंग एक्शन नहीं दिखा जो पिछले कुछ दिनों का चल रहा था। ये थोड़ा अब यही भी थमने का नाम या कंसोलिडेशन का नाम ले रहा है, वो भी हो नहीं हो सकता।
रोज तो कैसे भागेगा, मतलब कहीं तो रुकना पड़ेगा ना। ऐसा मतलब दौड़ती जाए क्या, दौड़ती जाए हाँ।
ऐसा रोज चले जाए तो नहीं होता।
सो मेरे ख्याल से ऐसा कुछ खराब अमेरिका में हुआ नहीं है। आ, सात दिन तक लगातार डाउ हरे में ही बंद हुआ है, फिर भी आठ दिन तक नैस्डैक हरे में ही बंद हुआ है, तो कोई गलत नहीं है। छोटी रेंज थी कल, सीमित दायरे में कारोबार किया और हल्का सा अगर आप संकेत बाकी लेना चाहें कच्चे तेल से, बॉन्ड यील्ड से और डॉलर इंडेक्स है, तो वो मिले जुले से संकेत है।
जी।
एक तरफा बॉन्ड यील्ड घटने के बाद हल्की सी ऊपर आई है, डॉलर इंडेक्स में निचले स्तरों से हल्की सी रिकवरी आई है, कच्चा तेल तो अभी भी पचासी के आसपास वहीं नीचे बना हुआ है। सो आई थिंक कोई बड़े बदलाव संकेतों में है नहीं, न बड़ी तेजी की तरफ है न बड़ी मंदी की तरफ है। तो अच्छी दौड़ लगाने के बाद अमेरिकी बाजार ठहरते हुए दिख रहे हैं। डाउ फ्यूचर साठ सत्तर पॉइंट नीचे है इस वक्त, तो वो भी थोड़ा बहुत हल्का फुल्का सुस्ती का माहौल दिखा रहा है।
जी।
मैं सात दिन तक लगातार बढ़ने के बाद जो ये हल्का फुल्का डाउ फ्यूचर्स का कमजोरी का संकेत दिख रहा है, इसको मैं आराम करना माँगता हूँ, मानता हूँ, न कि कोई ऐसा टॉप बना दिया, यू टर्न ले लिया, अब यहाँ से अमेरिका बढ़ नहीं सकता, ऐसा कुछ नहीं है। तो हल्के फुल्के रुकावट के संकेत हैं जो होने भी चाहिए। एक तरफा तेजी एक तरफा मंदी तो कभी बाजार में होगी नहीं। और बाकी संकेत अगर आपके कोई खास खराब नहीं हो। अच्छा, कल मजे की बात देखिए, कल अमेरिकी बाजारों में न तो कोई खास खबर थी न कोई खास डेटा।
जी। यस।
अब आप ये बताओ, सात दिनों से तेजी का मूड है, तो ट्रेंड तो तेजी का है, ठीक है, तो लेना भी है। जिनको बेचना है उनको भी तो कोई तो खबर हो ना जिसके दम पर बेचे।
Exactly.
No news means good news और बैड न्यूज।
<laughs> ये भी कभी मुश्किल होता है।
और अगर ये good news, no news means good news, अगर आप अच्छी तेजी के ट्रेंड में, लेकिन सात दिन से बढ़ चुके हैं, इसलिए और बढ़ने के लिए तो पुश चाहिए ना, वो खबर मिसिंग है।
ट्रू।
बैड न्यूज कैसे बोल सकते हो, क्योंकि ट्रेंड तेजी का है, तो बेचने के लिए भी आपको कोई ट्रिगर चाहिए। सो आई थिंक कल आराम वाला दिन था, लेट्स एंजॉय. अमेरिका में जो हुआ ठीक है।
कुछ ऐसा वो
हाँ, जो रोज रोज कोई ऐसा एक्शन करना जरूर थोड़ी। भाई मैं तो बताता हूँ, बहुत सारे जैसे प्लेयर्स होते हैं, बड़े वो हेल्थ वाले जो बॉडी वॉडी बनाने वाले लोग, वो भी हफ्ते में एक दिन तो वो छुट्टी रखते हैं।
हाँ करते हैं।
हाँ, ऐसा तो ये भी अच्छी तेजी वाले अमेरिकी मार्केट एक दिन कल थोड़े आराम के मूड में थे, बस उतना ही। देखिए, ज़्यादा एनालिसिस की इसमें ज़रूरत भी नहीं थी।
इतनी बड़ी तेजी के बाद थोड़ा तो बनता है,
हाँ, और कल बाकी एशिया में भी कल बढ़िया तेजी हुई, तो आज थोड़े बहुत हल्के फुल्के ठंडे हैं, तो वो कोई खास दिक्कत वाली बात मुझे बाजारों में दिख नहीं रही बस।
ठंडे बने हुए। ठीक है सर, अंडरस्टूड। अच्छा, इससे हमारे बाजारों के लिए दो चीज़ें मुझे आपसे पूछनी है। पहले तो मैं आपसे समझना चाहूँगा कि कल आपने उन्नीस चार सौ के ऊपर क्लोजिंग देख ली, तिरालीस छः सौ के ऊपर क्लोजिंग देख ली, तो क्या ट्रेंड बदलने का वक्त आ गया? क्योंकि डेज हाई पर आप बंद हुए, आई थिंक लगातार तीसरा दिन है जी जब हम डेज हाई पर जाकर बंद हुए, हैट्रिक है और इंपॉर्टेंट लेवल्स के ऊपर है। क्या ट्रेंड बदलने का वक्त आ गया?
नहीं, उन्नीस पाँच सौ, पाँच सौ पचास प्रिसाइजली, बट पाँच सौ पे भी बदल, मैं उसके ऊपर बदलूंगा।
क्यों? अच्छा
क्यों वो बता रहा हूँ।
जी।
पहली चीज़ कल की क्लोजिंग के एक चीज़ पता चली कि दीप अठारह हज़ार आठ सौ सैंतीस पे आपने शॉर्ट टर्म बॉटम बना दिया, माफ़ कीजिएगा उन्नीस हज़ार आठ सौ सैंतीस पे नहीं, सॉरी अठारह आठ सौ सही तो बोला, हाँ अठारह आठ सौ सैंतीस पर आपने शॉर्ट टर्म बॉटम बना लिया छब्बीस अक्टूबर को, और उस दिन अठारह आठ सौ सत्तावन की आपकी क्लोजिंग थी। तो ये कंफर्मेशन कल आया है। कैसे आया? मुझे उन्नीस दो सौ पचास के ऊपर की क्लोजिंग चाहिए थी, उन्नीस दो सौ पचास के काफ़ी ऊपर मिली है क्लोजिंग। परसों की क्लोजिंग आपकी उन्नीस दो सौ तीस थी, ठीक है ना। क्यों? सतहत्तर ट्रेडिंग सेशन तक, छिहत्तर ट्रेडिंग सेशन तक आप उन्नीस दो सौ पचास के ऊपर बंद हुए। एक बार उन्नीस दो सौ पचास जैसे ही तोड़ा, शॉर्ट टर्म ट्रेंड आपका नेगेटिव हुआ। सात ट्रेडिंग सेशन से आप उसके नीचे बंद हो रहे थे। सात ट्रेडिंग सेशन के बाद आप वापस जाकर उन्नीस दो सौ पचास के ऊपर आए। तो जैसे आप उन्नीस दो सौ पचास के ऊपर आए, आपने एक बार ये कंफर्मेशन दे दी कि आपका short term bottom in place है, पहली कंफर्मेशन है।
राइट,
अब आप जो बोलो ट्रेंड बदलने की बात, कब बदला जाए? ये उन्नीस पाँच सौ पचास के ऊपर बंद होने पर ट्रेंड में बदलाव होगा, फिर से आप एकदम पॉजिटिव हो जाओगे, सुपर पॉजिटिव हो जाओगे। ये हो गई आपकी निफ्टी की बात। अब आइए बैंक निफ्टी। कल जो बंद हुआ है आप तैंतालीस छः सौ, तैंतालीस छः सौ पे बंद होने का ये फायदा हुआ है कि आपने बयालीस हज़ार एक सौ पाँच का जो लो बनाया था बैंक निफ्टी में छब्बीस अक्टूबर को, और बयालीस दो सौ अस्सी की जो क्लोजिंग थी वो आपका बॉटम बन गया है। कैसे? तैंतालीस छः सौ पे जो आपको क्लोजिंग मिली है दीप, एक सौ सात ट्रेडिंग सेशन तक आप तैंतालीस छः सौ को तोड़े नहीं है।
जी,
जब तोड़ा तो वहां से पंद्रह सौ पॉइंट निकले।
यस
सात ट्रेडिंग सेशन ठीक निफ्टी की तरह आप तैंतालीस छः सौ के नीचे बंद हो रहे थे।
जी,
तो आज आपने कल मतलब तैंतालीस छः सौ के ऊपर की जो क्लोजिंग दी है वो आपका शॉर्ट टर्म बॉटम है। तो ट्रेंड बदलने के पहले आपको ये कंफर्मेशन तो चाहिए बॉटम बन गया, ये तो पहले कंफर्म करो।
हम्म, तो ये कंफर्मेशन आ गया, ये कंफर्मेशन आ गया,
ये कंफर्मेशन आ गया कल, कल की दोनों ही क्लोजिंग से ये कंफर्मेशन है। अब एक ही रिस्क छोटी सी है, तैंतालीस छह सौ बीस को आप तैंतालीस छह सौ के ऊपर मानेंगे कि नहीं मानेंगे, ये डिबेटेबल हो सकता है।
सही बात, सही बात,
तो अगर आज एक तैंतालीस छह सौ के ऊपर बंद हो जाता तब तो कंफर्म ही है, नहीं होता तो फिर देखेंगे एक आध दिन क्या होता है। बट ओवरऑल ये है ट्रेंड रिवर्सल यहाँ पे चौवालीस हज़ार के ऊपर आपको बंद होना पहले जरूरी है। चौवालीस हज़ार के ऊपर तो बंद हो कम से कम, वैसे तो चौवालीस पाँच सौ के ऊपर ट्रेंड रिवर्सल करना चाहिए, लेकिन हम चौवालीस हज़ार के ऊपर भी कर लेंगे, एक बार बंद तो हुआ है।
होने तो दीजिए, ठीक है,
हाँ, तो बट अच्छी बात कल की क्लोजिंग से ये है कि आपका बॉटम कंफर्मेशन आ गया कि आपका शॉर्ट टर्म बॉटम ये बन गया जो अब आप आसानी से नहीं तोड़ेंगे, है ना।
समझ गया
क्यों इसकी इंपॉर्टेंस बताऊंगा आपको, आज नहीं समझ आ रही अपने, ये समझ आएगी ठीक है एक महीने बाद, हाँ तीन दिसंबर को,
जी, अच्छा, हम्म, हाँ, स्टेट इलेक्शंस,
हाँ उस दिन का ये काम आएगा।
हम्म,
क्योंकि है ना, अब ये कम से कम आप ये मान सकते हैं कि स्टेट इलेक्शन के रिजल्ट तक ये आपका संभला हुआ रहेगा।
संभला हुआ रहेगा,
ये टूटा तो ही टेंशन बढ़ी है, और ये तीन दिसंबर तक और कोई नहीं तोड़ सकता। ग्लोबल बहुत खराब हो जाए तो वो आपको मुझे पता नहीं, करेक्ट, बट आपके लिए सबसे बड़ा कंफर्ट यह कि स्टेट इलेक्शन की वजह से अगर मार्केट को ऊपर नीचे होना है तो आपका बॉटम इन प्लेस है।
करेक्ट सर, हम्म, बॉटम इन प्लेस है,
ये बड़ा फायदा हुआ कल की क्लोजिंग से। ये कंफर्मेशन आ गई कि खाली अपने दम पे हम इससे नीचे नहीं जाएंगे।
गॉट it,
और अगर क्वेश्चन आपका बन जाता है, फॉर एग्जांपल स्टेट इलेक्शन के पहले आप उन्नीस पाँच सौ पचास छः सौ पहुँच जाते हो, चौवालीस हज़ार चौवालीस पाँच सौ बैंक निफ्टी पहुँच जाते हो, तो क्वेश्चन हो गया ना बढ़िया।
जी। क्वेश्चन हो गया, बढ़िया।
फिर रिजल्ट अगर बाजार की उम्मीद के मुताबिक नहीं आए, खराब आए, बाजार को नहीं पसंद आए, तब भी आप ये शॉर्ट टर्म बॉटम जो बनाए वो होल्ड कर पाओगे।
कर सकते।
ये ये कल की क्लोजिंग की बड़ी इंपॉर्टेंस है।
ये ये समझना ज़रूरी होता है ऐसे एग्जैक्टली उसको
<coughs> क्या दीप, क्या प्रॉब्लम क्या है, अपने रोज रोज की बात करते हैं, ठीक है, आज क्या कल क्या, कई बार हमें आगे का व्यू भी लेना पड़ता है।
जी।
इसलिए मैं जैसे सीरीज की शुरू अंत से कह रहा हूँ, अब से दिवाली तक, है ना, आपको पोजिशनल व्यू कब से कब तक का लेना वो भी समझना पड़ेगा।
राइट करेक्ट, अपने कर
खाली अभी ले लिया, आज का ले लिया, आज का परफेक्ट गया, वो ठीक है, लेकिन सारे लोग तो ऐसे नहीं जो रोज ट्रेड करने वाले हैं।
जी।
कुछ लोगों को आपको पोजिशनल व्यू भी चाहिए।
जी।
अब आप हम रोज बात ना करें, लेकिन जिनके पास पोर्टफोलियो में स्टॉक पड़ा है उसको तो पांच स्टेट के इलेक्शन की चिंता है, भाई कम होगा ज़्यादा होगा रिएक्शन, भले ही वो एक अलग बात है कि रिएक्शन एक दिन के लिए आता है, आता तो है ना, करेक्ट, तेजी का भी आ सकता है, मंदी का भी आ सकता है।
है। जी। आता है, बिल्कुल।
तो उनके लिए ये कल की क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, जो तीन दिसंबर को रिजल्ट के लिए वेट कर रहे हैं।
Got it, गॉट इट. चलिए, तो आज से शुरू हो गया प्रोसेस वोट डालने का। तीन दिसंबर को सारे स्टेट के इलेक्शन, आज दो स्टेट में वोटिंग है।
आज है ना दो स्टेट में वोटिंग, छोटे दो स्टेट में, मिजोरम और हाँ ये देखिए वोटिंग शुरू हो चुकी है, वाह वेरी नाइस।
ये लाइव फुटेज आ गया आपका, बिल्कुल वोटिंग शुरू हो चुकी है। चलिए, तो इस पर भी हमारी एक नज़र बनी हुई है, बाजार के एक्शन के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अच्छा, एक और चीज़ समझनी थी सर, जो मैंने संकेतों में भी हिंट था, आज डोमेस्टिक फैक्टर ज़्यादा है, ग्लोबल फैक्टर्स थोड़े कम है, बट यहाँ से हमारे बाज़ारों की जो चाल रहेगी, आपने वैसे तो नियर टर्म में बोल दिया कि दिवाली तक ठीक रहने चाहिए, बट आगे जाकर जो चाल रहेगी हमारे बाज़ारों की, वो कितना ग्लोबल फैक्टर्स पर डिपेंडेंट रहेगी, कितना लोकल फैक्टर्स पर रहेगी? क्योंकि एफ आई फ्यूचर्स में तो बायर्स बन चुके हैं, बारह परसेंट के अब बीस परसेंट की उनकी पोजीशन भी हो गई है, कैश में अभी भी कम बिकवाली बट बिकवाली करे जा रहे हैं, तो वो फैक्टर्स क्या हैं, बाकी फैक्टर्स में क्या बाजार पर ज्यादा डोमिनेंट रहेगा?
<coughs> देखो, घटने के लिए हमें ग्लोबल फैक्टर ही घटा सकते हैं, हम लोकल फैक्टर से नहीं घटेंगे, नहीं घटेंगे।
नहीं घटेंगे, ओके,
सो ग्लोबल फैक्टर में मैं क्या मानता हूं, अमेरिका को और कच्चे तेल को, ठीक है, इसराइल हमास ये सब, यही है अपनी टेंशन।
राइट। राइट,
लोकल में तो आप लोकल एफ आई बेच ले तो कोई खास हम नहीं घटेंगे, हाँ खास नहीं घटेंगे, थोड़ा बहुत ठीक है ऊपर नीचे हो अलग बात है, बट उनके बेचने से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता।
नहीं घट रहे हैं, हाँ। ठीक है।
एक था ना दीप कैसा था वो, एक खौफ था, ये बेचने आए तो मतलब सब भागते थे इधर उधर, मेरा काउंटर ना बिके, मेरा काउंटर ना बिके, है ना, वैसा डर लगता था।
जी, ऐसा लगता था,
अब किसको डर है ऐसा? ठीक है यार बेच होंगे, बेच देंगे थोड़ा बहुत, और बेचेंगे तो क्या बेचेंगे, लार्ज कैप बेचेंगे, मिड कैप इनके पास कौन से हैं, तो मिड कैप वाले तो डरते भी नहीं बिल्कुल ही, है ना।
करेक्ट
सो मतलब वैसा हाल है कि तो मेरे ख्याल से अगर हमको घटना है, लोकल फैक्टर में घटने का एक ही ट्रिगर है, स्टेट इलेक्शंस, जो दिसंबर के पहले हफ्ते में उसके रिजल्ट आएंगे, क्योंकि एग्जिट पोल भी बाद में ही आने वाले हैं, वो तो दिसंबर नवंबर एंड में जब लास्ट वोटिंग होगी उसके बाद ही आएंगे, ठीक है ना।
स्टेट इलेक्शंस, उसमें अभी थोड़ा टाइम है। हाँ जी, एक दिन पहले, हाँ लास्ट वोटिंग के बाद आएगा, बिल्कुल
सो मेरे ख्याल से आपके पास लोकल, अच्छा रिजल्ट सीजन चल ही रहा है, परफेक्ट है, कहाँ एक्सीडेंट है, कुछ नहीं।
परफेक्ट है,
उल्टा है इस बार तो ऐसा हो रहा है कि शुरुआत में थोड़े बहुत एक्सीडेंट दिखे, पीछे वाले रिजल्ट तो ज़्यादा बेटर आ रहे हैं इस बार, है ना, अभी ज़्यादा बेटर आ रहा है।
आ रहे थे, करेक्ट सर। अभी अभी तो अच्छे वाले आ रहे हैं, रिसेंटली अच्छे हैं। Yes sir,
सो अपने पास कोई लोकल रीजन है ही नहीं ज़्यादा घटने का।
गॉट इट,
घटेंगे तो हम ग्लोबली घटेंगे, और ग्लोबल क्या किससे घटेंगे, इसराइल हमास से नहीं हो तो पता है, हाँ, बॉन्ड यील्ड वगैरह ये भी मोटा मोटी पता है। कोई नई चीज़ अनएक्सपेक्टेड आ जाए तो घट जाए, बाकी तो अमेरिका खुद स्ट्रेंथ के चांस दे रहा है। सो मेरे ख्याल से ओवरऑल व्यू पॉजिटिव साइड पर रखना चाहिए।
गॉट it.
बाय ऑन डिप्स की स्टडी, बाय ऑन डिप्स की स्टडी, जब तक है ना कोई बड़ा बदलाव और होगा, बड़ा बदलाव तो रोज सुबह इधर ही होगा, कहाँ होगा और कहाँ होगा, होगा तो बताएंगे भी।
Buy on dips रखे ना अभी, होगा, बिल्कुल होगा, करेक्ट सर,
जब तक मतलब चीज़ें नहीं बदल रही है तब तक आप पॉजिटिव साइड पे चलते रहिए, जहाँ बदलने के संकेत आएंगे वहाँ बात कर लेंगे अपन।
गॉट it. बात करेंगे ना, ठीक है। चलिए, और कुछ खास जो बाजार में रखना है स्ट्रैटेजी में?
खास यही भाई आज ग्लोबल संकेत मिले जुले हैं।
हम्म,
बायो डिप्स की स्टडी दिवाली तक रखनी रखनी है, बाद में रिव्यू करेंगे।
रखनी है,
फिर कह देता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि दिवाली के बाद मैं मंदी बोल रहा हूँ, दिवाली तक की क्लैरिटी है,
हाँ तब तक तो करो,
हाँ फिर देखेंगे। माफ़ कीजिएगा, मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में अपने तेजी की पोजीशन बना के रखनी है, पकड़ के रखनी है, अच्छे स्टॉक खरीदने भी है।
हम्म, बना के रखनी है, हम्म
खरीदने कौन से हैं? जिनके रिजल्ट बढ़िया आ रहे हैं, जिनके रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे नहीं लेंगे, आराम से लेंगे।
हम्म
क्यों? क्योंकि जिनके रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे मिड कैप स्मॉल कैप में, जब भी बाजार करेक्ट होगा ना, ये पहले घटेंगे।
हम्म, अच्छा,
हाँ तो लेना भी है। अगर समझो फॉर एग्जाम्पल कोई स्टॉक ऐसा जिसका इस बार रिजल्ट खराब आया, लेकिन अपने को पता है दो क्वार्टर बाद एक क्वार्टर बाद अच्छे आने शुरू हो जाएंगे, तो भी अभी नहीं लेना, वो तब लेना जब बाजार खराब हो, क्योंकि ये घटने में थोड़ा आगे रहेंगे, तब आपको एक अच्छा मौका दे सकते हैं।
ओके, गॉट इट, हम्म
जिसके रिजल्ट अच्छा आ रहे हैं उनको ले ही लो। सपोर्ट लेवल के आसपास खरीदारी करनी है, चाहे स्टॉक हो चाहे इंडेक्स हो, कोई दिक्कत नहीं है। सपोर्ट कहाँ है? उन्नीस दो सौ पंद्रह, उन्नीस तीन सौ पंद्रह निफ्टी का है, तैंतालीस एक सौ पचास, तैंतालीस तैंतालीस एक सौ पचास, तैंतालीस तीन सौ पच्चीस ये बैंक निफ्टी का।
हम्म
ऊपर कितना जाना है?
हम्म,
उन्नीस चार सौ पचास, पाँच सौ पचास ये टारगेट है, तैंतालीस आठ सौ पचहत्तर, चौवालीस हज़ार पचास ये टारगेट है बैंक निफ्टी का।
ठीक है, गॉट इट. चलिए आज के संकेत सर, सेटअप
ग्लोबल मैंने न्यूट्रल रखे हैं, मतलब आप पॉजिटिव नेगेटिव न्यूट्रल, न्यूट्रल बट थोड़ा बायस पॉजिटिव साइड पे कह सकते हैं।
न्यूट्रली, हाँ हम्म,
एफ आई पॉजिटिव है, डी आई पॉजिटिव है, एफ एन ओ न्यूट्रल है, सेंटीमेंट पॉजिटिव है, ट्रेंड न्यूट्रल है। तो न्यूट्रल हो गए आपके तीन, पॉजिटिव हो गए तीन, नेगेटिव कुछ भी नहीं।
तीन, हम्म, चलिए
उन्नीस तीन सौ पंद्रह, उन्नीस तीन सौ पैंसठ आपका पहला आज सपोर्ट जोन है जो आसानी से नहीं टूटेगा।
ठीक है,
इसके ठीक नीचे उन्नीस दो सौ, दो सौ पचहत्तर स्ट्रॉन्ग बाय जोन है, जहाँ पर आए तो आपको बिना किसी के इनविटेशन का इंतजार किए कोई भेजेगा नहीं आपको, प्लीज़ आइए और खरीदिए, इसे इनविटेशन ही मान के चले, वहाँ पर आप ले लीजिएगा।
उन्नीस चार सौ पैंतीस, उन्नीस चार सौ पचासी पहली ऊपरी जोन है जहाँ पर जाकर हम रुकेंगे थोड़ा, पार करके निकले तो उन्नीस पाँच सौ, पाँच सौ पचहत्तर जितनी आपकी इच्छा हो उतनी प्रॉफिट बुकिंग करिए। है दम और हिम्मत तो शॉर्ट भी करिए।
शॉर्ट भी करिए,
यस,
उन लेवल्स पर कर सकते हैं।
आप अठारह आठ सौ पचास से उन्नीस पाँच सौ पचास नॉन स्टॉप सात सौ पॉइंट आते हैं।
तो फिर बनता भी है,
हाँ, उन्नीस हज़ार पे शॉर्ट करना है, उन्नीस पाँच सौ पचास पे डर लगता है, ये डर अच्छा है। <laughs> तो ऊपर में देने में कोई हर्ज नहीं, और अच्छे जहाँ रुकावट के लेवल वहाँ देना भी चाहिए, वहाँ देना भी चाहिए, बस वो पर्पज है।
तो वहाँ देना चाहिए। ठीक है सर।
बैंक निफ्टी तैंतालीस तीन सौ पच्चीस चार सौ पच्चीस पहला सपोर्ट जोन है, आसानी से नहीं टूटेगा।
बैंक निफ्टी
हो सकता है कमजोरी की तरफ बैंक निफ्टी पहले रहे, कल भी बैंक निफ्टी बड़ी मुश्किल से पसीना बहा के ऊपर आया है, ठीक है ना, आखिर में <coughs> लेकिन ये रेंज है पहली जो सपोर्ट का काम करेगी, यहाँ पे हल्का फुल्का खरीदा जा सकता है। इसके ठीक नीचे तैंतालीस एक सौ पचास, तैंतालीस दो सौ पच्चीस आपके लिए सपोर्ट जोन है, बैंक निफ्टी पर खरीदारी की अच्छी जगह। ऊपर तैंतालीस सात सौ पच्चीस, तैंतालीस आठ सौ पचहत्तर पहली रुकावट की जगह। मुझे नहीं लगता कि आज आसानी से इसको ही पार करेंगे, पहली रुकावट पे बैंक निफ्टी रुक जाएगा। फिर भी अगर निकले तो तैंतालीस नौ सौ पचास, चवालीस हज़ार पचास वो जगह है जहाँ पर मैं बेचने के लिए भी तैयार हूँ, कोई दिक्कत नहीं। वहाँ से आपको अठारह सौ दो हज़ार पॉइंट की एक तरफा तेजी बनती हुई दिखेगी लो लो लेवल से, वहाँ बेचिए ना, क्या दिक्कत है,
ठीक है सर। एफ एस की पोजीशन धीरे धीरे करके अब बारह से बीस परसेंट हो गई है, कुछ ज़्यादा वो कुछ नहीं है उसमें,
कुछ बड़ी नहीं है, कुछ नहीं है। एक चीज़ नोट करें, यही आएंगे कहाँ जाएंगे, ये लाइन याद करके रखिए, यही आएंगे कहाँ जाएंगे।
यही आएंगे कहाँ जाएंगे, सही बात,
सबको लेना है, आज नहीं तो कल लेंगे, अभी नहीं तो बीस हज़ार पे लेंगे जरूर, हाँ तो कहीं नहीं जाएंगे, यहीं आएंगे, कहीं नहीं जाएंगे, चिंता मत करो, धीरे धीरे बढ़ाएंगे।
सबको लेंगे ज़रूर, गॉड
यही एफ I की इंडेक्स लोन आपको साठ परसेंट भी दिखेगी, नोट करके रख लेना आज आप, साठ परसेंट भी दिखेगी, यही एफ I खरीदेंगे।
दिखेगी,
थोड़ा मूड माहौल तो बदलने दो, देखो आएंगे आएंगे सब,
होगा। ठीक है। पुट कॉल रेशियो भी ठीक है सर, कोई भी विक्स भी ठीक है।
बिल्कुल ठीक है,
चलिए स्टॉप लॉसेस फिर।
दे देता हूँ।
हम्म
इंट्राडे कल के लो पे उन्नीस तीन सौ, क्लोजिंग परसों के लो पे उन्नीस दो सौ। आज आवाज़ ठीक हुई लेकिन गला अभी भी वैसे, हाँ वैसे आप भी कल से बेटर लग रहे हैं,
गला अभी भी खराब है। हम्म हाँ हाँ मच बेटर।
है ना?
खांसी कम है, थोड़ा गला भारी है बट खांसी कम, थोड़ा बेहतर हुआ है जी।
हाँ थोड़ा बेटर हुआ है। इसका मतलब क्या है, जिन जिन को भी दिक्कत हो रही है भाइयों समझ, तीन दिन तक तो तकलीफ ज़्यादा है, तीन से चार दिन, मतलब आप वो कहते हैं कि जब आपको सर्दी जुकाम खांसी हो जाए, अगर आप बहुत अच्छा ट्रीटमेंट लेते हो तो एक हफ्ते में ठीक हो जाते हो, और ज़्यादा ट्रीटमेंट नहीं लेके आराम से रहते हो कि ठीक है तो सात दिन में ठीक हो जाते हो।
हाँ तीन दिन, हाँ, तीन चार दिन होती है जी।
<laughs> इसलिए ज़्यादा परेशान ना हो, <laughs> ज़्यादा उठा पटक, बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक खा के कोई फ़ायदा नहीं है।
हाँ कुछ वो फ़ायदा नहीं है, करेक्ट,
काढ़े वाड़े पियो आराम से, देसी इलाज, हल्दी दूध, हो जाओगे सात दिन में ठीक।
थोड़ा करो। हम्म हम्म
वो खाओगे क्या बोलते हैं, हाँ तो भी एक हफ्ता लगेगा।
एंटीबायोटिक्स। हाँ,
आपको डिसाइड करना है एक हफ्ते में ठीक होना है सात दिन में, <laughs> बस इतनी सी बात।
कैसे होना है, सही बात है, सही बात, उतना ही है।
तो चलिए <coughs> दीप और हम थोड़ा बेहतर फील कर रहे हैं।
हम्म
उन्नीस हज़ार तीन सौ आपका इंट्राडे स्टॉप लॉस, उन्नीस दो सौ क्लोजिंग स्टॉप लॉस है। बैंक निफ्टी पर इंट्राडे स्टॉप लॉस तैंतालीस चार सौ का छोटा रखा है और क्लोजिंग थोड़ा दूर आ रहा है तैंतालीस हज़ार का। आप थोड़ा सा चाहें तो यहाँ पे स्टॉप लॉस अपनी पोजीशन के हिसाब से एडजस्ट करें, कोई दिक्कत नहीं है, अलाउड है।
हम्म
निफ्टी शॉर्ट पोजीशन पे दो ऑप्शन है, एक तो कल के हाई पे स्टॉप लॉस मार दें आप, दूसरा उन्नीस पाँच सौ, जो आपको ठीक लगे दोनों ही रख सकते हैं।
हम्म
बैंक निफ्टी में भी सेम है, कल के हाई पे भी रख सकते हैं और चौवालीस हज़ार पे भी, आपको जैसा। आज स्टॉप लॉस डे लॉन्ग और शॉर्ट दोनों साइड पे मेरी तरफ से छूट है, आपको लाइफ में एडजस्ट करना है कुछ कर लीजिए, कर सकते हो।
कर सकते हैं आज,
आज अलाउड है दोनों में, लॉन्ग पे भी अलाउड है, शॉर्ट पे भी अलाउड है, इंट्राडे भी अलाउड है, क्लोजिंग भी अलाउड है।
थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, अंडरस्टूड।
फ्लेक्सिबिलिटी आज दी है। हम्म खरीदना है निफ्टी और नीचे खुले तो खरीदना ही है, और नीचे खुल के देखो अभी आप अच्छी रेंज जो बनती है उन्नीस तीन सौ तीन सौ पैंसठ की रेंज में थोड़ा बहुत दो एक टुकड़ों में ले लीजिए, तीन सौ पैंसठ में लिया, फिर तीन सौ पैंतीस तीन सौ के आसपास थोड़ा ले लिया, दो टुकड़ों में खरीदिए, थोड़ा स्टॉप लॉस दूर का है वही लगाइए, उन्नीस हज़ार दो सौ का स्टॉप लॉस रहेगा।
नई पोजीशंस पर आते हैं। हम्म हम्म
टारगेट जो बनेगा दीप उन्नीस तीन सौ पचासी चार सौ दस दो छोटे टारगेट है, चार सौ पैंतीस चार सौ पैंसठ और चार सौ पचासी तक के फाइनल टारगेट। आज ज़्यादा भी नहीं है टारगेट, बड़े भी नहीं है, लंबे भी नहीं है। मैं भी है ना आज है ना अमेरिका की तरफ थोड़ा कम काम करने के मूड में हूँ, सच्ची बता रहा हूँ, हाँ सच्ची बता रहा हूँ, ज़्यादा उठा पटक का मूड है नहीं।
<laughs> थोड़ा वेट एंड वॉच करना है आज।
रिजल्ट कल मार्केट बंद होने के बाद एक ही आए एफ एन ओ के, रिजल्ट भी ज़्यादा नहीं है।
एक ही एफ एन का है,
सो आप एंजॉय, हैव फन। कभी कभी मतलब थोड़ा स्लो डाउन होना भी ज़रूरी है।
जरूरी नहीं रोज उसी जगह।
तबीयत ठीक हुई है, ज़्यादा बोलने से फिर वापस बिगड़ भी सकती है।
सही बात है, ठीक है,
<laughs> ठीक है, कहाँ पहुँचे? हाँ बेचना है
बेचने के लिए।
उन्नीस चार सौ पैंसठ पाँच सौ पचास अगर मौका मिले तो इस रेंज में जरूर एक बार बिकवाली कीजिए, करना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, करिए आप, टेंशन की बात नहीं है।
हम्म ओके,
ठीक है, वहाँ बेचना है। स्टॉप लॉस थोड़ा सा दूर का है उन्नीस चार सौ का, वही लगाइए। ठीक है, उन्नीस चार सौ पैंतीस उन्नीस चार सौ दस दो छोटे टारगेट हैं, तीन सौ पचासी तीन सौ पैंसठ दो मीडियम टारगेट है, तीन सौ चालीस तीन सौ पंद्रह तक के फाइनल टारगेट।
हम्म ओके,
ऐसे ज़्यादा लंबे चौड़े भी नहीं टारगेट, इतने ही, तीन सौ के नीचे की मंदी भी नहीं दिख रही है अगर ऊपर बेचते हैं तो।
ठीक है, ओके। नई पोजीशंस बैंक निफ्टी।
खरीदना है अच्छी रेंज खरीदने के लिए तैंतालीस दो सौ पच्चीस चार सौ पच्चीस चार सौ पच्चीस में रिव्यू करिए, लगे तो लीजिए जो कल का लो है, नहीं तो कोई बात नहीं।
हम्म
तीन सौ पच्चीस दो सौ पच्चीस अच्छी जगह ऐड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस दूर का दे रहा हूँ तैंतालीस हज़ार का, क्योंकि तैंतालीस हज़ार एक सौ पचास और तैंतालीस हज़ार पचास भी दो अच्छे लेवल है एंट्री करने के लिए। तो दो तीन टुकड़ों में खरीदना ये ध्यान, मिनिमम तीन टुकड़ों में खरीदना है बैंक निफ्टी, ये ध्यान रखिएगा, एक या दो टुकड़ों में नहीं, तीन टुकड़ों के हिसाब से प्लान करिएगा।
ओके,
ठीक है, तैंतालीस हज़ार का स्टॉप लॉस बिल्कुल परफेक्ट है, थोड़ा दूर का लेकिन यही लगाना है, ये अफोर्ड कर सकते हो तो ही खरीदना, बाकी मत खरीदना।
ठीक है,
ऊपर तैंतालीस पाँच सौ पचास छः सौ पच्चीस दो छोटे टारगेट है, सात सौ पच्चीस आठ सौ पच्चीस और आठ सौ पचहत्तर फाइनल टारगेट बस।
ठीक है, बेचने के लिए।
तैंतालीस सात सौ पच्चीस तैंतालीस आठ सौ पचहत्तर, यहाँ से सौ पॉइंट ऊपर, वहाँ से सेल रेंज शुरू होता है।
हम्म
सात सौ पच्चीस पे रिव्यू करिए, आठ सौ पचहत्तर बढ़िया जगह वहाँ है, आराम से बेचिए। चौवालीस हज़ार पचास ये आपका स्टॉप लॉस का लेवल है, थोड़ा दूर है, यही लगाइए।
ठीक है,
टारगेट नीचे तैंतालीस छः सौ पच्चीस, पाँच सौ पचास दो छोटे टारगेट है, चार सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस दो मीडियम टारगेट है, दो सौ पचहत्तर, दो सौ पच्चीस फाइनल टारगेट। बस इतने बढ़िया लेवल मस्ती से निकले एकदम, ज़्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ी।
गॉट इट. कुछ परेशानी नहीं करनी पड़ी।
हाँ ना, आज आज ऐसा बड़ा रिलैक्स डे सुबह से फील हो रहा है।
I think इस, इसलिए भी तबीयत थोड़ी बेहतर है, ये थोड़ा स्ट्रेस कम है, थोड़ा वो
हाँ ये हो सकता है, खाली एक ही जगह स्ट्रेस ज़्यादा हुआ।
क्या,
एक तो आईपीओ खुल रहा है, एक लिस्टिंग हो रही है, एक जो खुला हुआ है, हाँ।
हाँ लिस्टिंग हो रही है,
उधर बहुत काम करना पड़ा।
वहाँ पर ज़्यादा काम है।
हाँ। <coughs> दिवाली ऑफर भी है, तो
वो तो है सर। बाय द वे जो फंड्स की तो आपने खैर फंड्स पे तो over a period of time performance आती है, बट जो स्टॉक रिकमेंडेशंस हैं दिवाली ऑफर की वो कुछ ज़्यादा ही शानदार परफॉर्मेंस दिखा रही है। तिलक नगर देख लीजिए, जोमेटो, रेलटेल, बढ़िया मूव आ रही है।
मार्केट ही ऐसा है। देखो कई कुछ कुछ लोग, कोई लोग मुझे बोलते हैं सर आपने रिकमेंड किया ये हो गया, हमारे इससे कुछ नहीं होता है, मार्केट ऐसा है, फेक बात है। मैं फॉर एग्जांपल चलो अगर किसी को लगता है हमारे बोलने से होता है तो मैं बोलता हूँ अगर कल के मार्केट में मैं कुछ ऐसा बड़ा शॉर्ट दूँ, अच्छा कोई बढ़िया अच्छे रिजल्ट वाला स्टॉक में शॉर्ट दे दूँ और वो घटे तो फिर मैं समझूँ ना,
इसका भी एग्जाम्पल है, पर इसका एक एग्जाम्पल है कल के शॉर्ट तो नहीं, बट आपने कहा था चलेगा नहीं स्टॉक, वो एसबीआई था,
है ना। तो बाकी नहीं, वो अलग बात है, वो एनालिसिस वो अलग चीज़ है। तो कोई हमारे बोलने से कुछ नहीं होता है, जो सुन रहे उनके करने से होता है।
उनके करने से होता है।
हाँ, बोलने से थोड़ी कोई ऊपर स्टॉक स्टॉक तो ऊपर नीचे जब होगा जब लोग ट्रेड करेंगे उसमें, है ना। और अगर किसी को गलतफहमी के उसके बोलने से होता तो ट्रेंड के विपरीत रिजल्ट जो है एक्चुअल न्यूज है उसके विपरीत अगर आप बोलो और फिर स्टॉक रिएक्ट करे तब मानो कि आप कर <coughs> कोई गलतफहमी नहीं है। अच्छे स्टॉक है, टाइमली रिकमेंड होते हैं, रिजल्ट्स का सपोर्ट होता है, मार्केट का माहौल है।
करेक्ट,
नहीं तो ये स्टॉक पूरे साल साल भर तो पंद्रह बीस परसेंट नहीं चलते, जो एक दिन में पंद्रह बीस परसेंट चल जाते हैं।
चल गया,
माहौल है भाई ऐसा है।
मूड है बस वही है, क्वालिटी चूज करने का यही होता है। जिस दिन आपको गेन्स आएंगे बढ़िया गेन्स आते हैं उसमें। आइए आज का भी दिवाली ऑफर आना है, उससे पहले थोड़े स्टॉक्स पर भी बात करनी है। जीएनएफसी सर बैन में कुछ बदलाव नहीं हुआ है, कोई इंपॉर्टेंट वायदा कारोबार के लेवल्स आज के लिए?
देखो 550 करोड़ की कैश में बिकवाली, लेकिन सामने 700 करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे तो ये नेट नेट खरीदारी और 1250 करोड़ के इंडेक्स भी। सो ओवरऑल खरीदारी का नंबर अच्छा है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। फॉर ए चेंज दीप कल एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखी है, निफ्टी में ओपन इंटरेस्ट घटा है खरीदारी करने के बावजूद, पौने आठ सौ करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स खरीदे हैं, लेकिन बैंक निफ्टी में देखिए साढ़े चार सौ करोड़ की लॉन्ग पोजीशन बनाई एफ I ने।
जी लॉन्ग पोजीशन,
ये इंटरेस्टिंग था, आज मैं बैंक निफ्टी पे नजर रखूंगा। कल पूरे दिन भर कमजोर था लेकिन F I index bank Nifty में लॉन्ग करके गए, ये इंटरेस्टिंग है।
हम्म करेक्ट सर,
वायदा कारोबार के डेटा के हिसाब से उन्नीस तीन सौ उन्नीस पाँच सौ दो गोल पोस्ट है आपके, उन्नीस तीन सौ के नीचे जाना नहीं है। बयासी लाख शेयर है वहाँ पर ओपन इंटरेस्ट में, उन्नीस सात सौ के ऊपर जाना नहीं, सत्तर लाख शेयर है। ये आपके लिए दोनों गोल पोस्ट। बैंक निफ्टी तैंतालीस पाँच सौ <coughs> मेक और ब्रेक लेवल है। तैंतालीस पाँच सौ से नीचे ट्रेड करेंगे, सवा सौ पॉइंट नीचे जब तक आप ट्रेड करते हैं तब तक आप मंदी में नहीं है। कमजोरी तैंतालीस पाँच सौ के नीचे से ही गिननी है।
ठीक है सर,
ऊपर में चौवालीस हज़ार रुकावट है, नीचे तैंतालीस हज़ार सपोर्ट है, ज़्यादा डेटा है नहीं।
ज़्यादा डेटा है नहीं।
और बोलो।
बस सर हो गया, पूरा सेटल हो गया। अब आपसे स्टॉक्स की भी बात करनी है और बाकी एक्शन की भी बात करनी है। रिजल्ट रिव्यू में जैसा अनिल जी ने कहा कुछ ज़्यादा खास है नहीं, but stock of the day में कई सारे काउंटर्स लेकर आए, आइए करते हैं इस पर फोकस। बताएं सर क्या है नज़र में?
हाल ही की लिस्टेड कंपनी है कि उसमें मैंने आज खरीदारी करने की राय दी है स्टॉक ऑफ द डे में, आर आर काबिल। लिस्टिंग के बाद ये पहले नतीजे, मैं आमतौर पर लिस्टिंग के बाद के पहले नतीजे बड़े गौर से देखता हूँ, क्योंकि उससे ना आइडिया लगता है कि कई बार क्या होता है, जनरली आईपीओ आने के पहले कंपनियों में पिछले दो तीन साल के नंबर्स बढ़िया दिखाए जाते हैं, सारे अच्छे होते हैं, उस बड़े बेस पर कंपनी सस्टेन कर पाती है क्या?
जी बिल्कुल, ट्रू सर, करेक्ट सर,
तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ठीक है नंबर्स, लेकिन साल दर साल ही देखना चाहिए जिस तरह का इनका बिजनेस है, और साल दर साल नंबर्स बहुत मजबूत नजर आ रहे हैं। कामकाजी मुनाफा अठासी परसेंट घटा है, मार्जिन पौने पाँच परसेंट से साढ़े सात परसेंट आए और मुनाफा दोगुना आया, पैंतीस से पचहत्तर करोड़ होता हुआ दिखा है। सो आई थिंक अच्छे नंबर्स हैं, इन नंबर्स के दम पर स्टॉक थोड़ा बढ़ना चाहिए। तेरह सौ नब्बे के स्टॉप लॉस के साथ खरीद सकते हैं। चौदह सौ तीस, चौदह सौ बयालीस, चौदह सौ पचपन के टारगेट के लिए आर आर काबिल ये पहला स्टॉक है, ठीक है।
ठीक है,
दूसरा सरप्राइज होगा आपको ना देख के स्टॉक, Gland pharma.
हम्म, बताइए। Gland pharma
ये ऐसा स्टॉक था जो चार हज़ार रुपये से मैं ही था जिसको लगातार बेचने की राय देता, लेकिन आठ सौ रुपये के बाद से हमने इसके पे व्यू भी बदला।
पसंद नहीं आया था, कहा करेक्ट,
हमने सबसे आठ सौ या छः सौ मुझे याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट लेवल, बट वहाँ से हमने व्यू भी बदला। और इस बार के नंबर्स भी आप देखेंगे ना दीप, तो ऐसे आपको समझ नहीं आएगा कि नंबर्स वाकई में क्या इतने अच्छे हैं क्या। क्यों, मैं बताता हूँ। आय साल दर साल इकतीस परसेंट बढ़ी, अच्छी, कोई दिक्कत नहीं। कामकाजी मुनाफा नौ परसेंट ही बढ़ा है, ठीक है। मार्जिन साढ़े अट्ठाईस परसेंट से घट के साढ़े तेईस परसेंट आया है ना, तो मार्जिन के लेवल पे कमी आई है।
फिर क्यों पसंद आ गया? हम्म,
और मुनाफा एक सौ चौरानवे करोड़ रहा है, जो थोड़ा सा क्वार्टर ऑन क्वार्टर फ्लैट है।
मतलब ऑन द फेस उतने खास नहीं है।
हाँ, उतने दमदार नहीं। फिर मैं क्यों दे रहा हूँ, उसकी एक ही वजह है, इस कंपनी को आपको कैसे देखना है।
जी जी।
पहली चीज़ तो ये समझ लो कि जिस फार्मा कंपनी के रिजल्ट थोड़े भी अच्छे आ रहे हैं, कूद कूद के खरीदारी। कल देखा डीवीज क्या हुआ, है?
हाँ देखा,
और फार्मा में बाइंग ही है, ये समझ लो। लोगों को फार्मा खरीदनी ही है, जहां पहला सिग्नल दिखेगा खरीदने का। अब इसमें क्या दिख रहा है, इसमें दिख रहा है रेवेन्यू ग्रोथ सबसे स्ट्रांग अमेरिका की, तिमाही दर तिमाही बाईस परसेंट सिक्वेंशियल रेवेन्यू ग्रोथ है। यूरोप बारह percent sequential, Canada, Australia, New Zealand, Bharat में भी पैंतीस परसेंट क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो ये इसने ऊपर वाला काम ठीक कर लिया, है ना, रेवेन्यू का।
हम्म।
अब नीचे थोड़ा मार्जिन वाला ठीक करना है, हो जाएगा, मार्केट इस पर ट्रेड करेगा।
हम्म।
और इसलिए ये थोड़ा एग्रेसिव कॉल है क्योंकि कल स्टॉक थोड़ा चला भी है, उसके बावजूद मुझे लगता है चल सकता है। सो आप स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस 1560 का रखेंगे, 1600, 1615, 1630 ये टारगेट है जिसके लिए ग्लैंड फार्मा में खरीदारी करेंगे।
ठीक है, गॉट इट। और कुछ दो कैश के सुना दो।
हाँ, एक सेल आज चूंकि थोड़ा मार्केट ढीला है, कुछ किसी को तो घटना पड़ेगा ना, कौन घटेगा, तो घटने का काम हम सेल से करेंगे।
हम्म। हम्म।
और ऐसे भी नहीं कि हमें सेल पसंद नहीं है, अच्छा है, लेकिन ये जगह ऐसी है ना यहाँ की घटता है।
सेल से कराएंगे, करेक्ट।
अठासी से सौ, सॉरी अठासी से नब्बे, यही बढ़िया जगह यहाँ की है।
हाँ, <clears throat> नब्बे, हाँ, अटक जाता है।
अस्सी बयासी आएगा तो कुछ न कुछ ऐसा होगा वापस बढ़ जाएगा। सो ये बढ़िया जगह है, एटी नाइन नाइन्टी का स्टॉप लॉस लगाकर एटी फाइव हाफ और दूसरा एटी फोर ट्वेंटी फाइव दो टारगेट के लिए फ्यूचर्स में बिकवाली करिए। और ये मैं नहीं कह रहा, ये सिटी कह रहा है, जिन्होंने आज डाउनग्रेड किया उन्होंने टारगेट भेजा है 110 से घटाकर 80 कर दिया है सेल का सीधा। हालांकि उसके आसपास ही है, लेकिन थोड़ा तो सिटी मूड खराब किया तो उसका असर आएगा बस।
गॉट इट, ठीक है। तो दो बाय कॉल है कैश के, आर आर केबल और साथ ही ग्लैंड फार्मा। सेल पर आपकी आ रही है सेल कॉल। आईपीओस पर भी काफी डिस्कशन करना है सर, लिस्टिंग भी है और दो आईपीओस पर आपकी राय भी लेनी है।
बिल्कुल तैयारी है भाई।
नौ बजे अपॉइंटमेंट सेट है अनिल जी से पूरे के पूरे आईपीओ एक्शन के लिए, और दिवाली ऑफर भी आ रहा है आपके लिए नौ बजे। आइए बात करते हैं अरमान, नुपुर और आशीष के साथ और जानते हैं आज की खबरें, सारे ट्रिगर, ट्रिगर्स और साथ ही ब्रोकरेज एक्शन भी। अरमान मॉर्निंग, बताएं ट्रिगर्स और खबरें आज की।
जी गुड मॉर्निंग। आज भी कई सारे नतीजे हैं। निफ्टी में तो आपको पावर ग्रिड के नतीजे आते हुए दिखेंगे। एफ एंड ओ के हिसाब से अगर आप बात करें, Cummins, Deepak Nitrite, IRCTC, Info Edge, Shree Cement, Trent, Alkem और कई सारी कंपनियां जिनके आपको नतीजे आते हुए दिखेंगे। कोचिन शिपयार्ड, यहाँ पर बोर्ड बैठक में नतीजों के साथ साथ शेयर विभाजन और अंतरिम डिविडेंड दोनों पर विचार किया जाएगा। अतुल लिमिटेड, यहाँ पर बोर्ड बैठक में बायबैक पर विचार किया जाएगा। और आइनॉक्स विंड, यहाँ पर बोर्ड बैठक में प्रेफरेंशियल बेसिस पर फंड जुटाने पर विचार किया जाएगा। आयशर मोटर्स, इनकी जो रॉयल एनफील्ड हिमालयन 452 वो लॉन्च होती हुई दिखेगी। आईपीओ के हिसाब से होनासा कंज्यूमर, इनकी आईपीओ की लिस्टिंग है और एक्स डेट है मैरिको में, जहां पर इंटरिम डिविडेंड है तीन का। आईपीओ अपडेट्स में आस्क ऑटोमोटिव, जिनका आईपीओ आज से खुलता हुआ दिखेगा, 9 नवंबर तक खुला रहेगा। प्राइस बैंड 268 से 282 का है और अगर आप इशू साइज देखें 834 करोड़ का, और वो पूरा का पूरा ओएफएस ही है। और कंपनी ने एंकर बुक के जरिए लगभग 250 करोड़ जुटाए हैं, जिसमें ICICI Pru, Goldman Sachs, BNP Paribas आदि जैसी कई हैं जिन्होंने इसमें अप्लाई करते हुए दिखे हैं। आसाम स्मॉल फाइनेंस बैंक, यहाँ पर आईपीओ आज बंद होगा। डे टू तक बढ़िया सब्सक्रिप्शन मिलता हुआ दिखा है, लगभग आठ गुना से ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखा है, जिसमें रिटेल का हिस्सा लगभग आठ गुना बढ़ा है, क्यूआईबी पूरा हंड्रेड परसेंट बढ़ता हुआ दिखा है और एनआई की बात करें तो बीस गुना के आसपास बढ़ता हुआ दिखा है।
प्रोटियन ईगव यहाँ पर जो डे वन का अपडेट है, आज डे टू है, कुल मिला के हंड्रेड परसेंट बढ़ता हुआ दिखा है। रिटेल का 1.5 टाइम्स, एनआईए 1.7 और क्यूआईबी देखें तो एक परसेंट बढ़ा है।
ओके, ये है आपके लिए आईपीओ एक्शन और साथ ही आज के ट्रिगर्स। नुपुर, मॉर्निंग बताएं कौन से नतीजे हैं रेडार पर?
बिल्कुल, एचपीसीएल के साथ शुरुआत करते हैं। यहाँ पे कंपनी की आय देखें तो आपको साढ़े चौदह परसेंट से गिरकर इस क्वार्टर में आती हुई नजर आएगी, लेकिन यहाँ पर अनुमान से भी थोड़ी गिरावट यहाँ पे आय में आती हुई देखिए। कामकाजी लेवल पे पंद्रह परसेंट की गिरावट है, लेकिन मार्जिन मेंटेन किए कंपनी ने एट पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास। और जीआरएम्स भी देखें तो सात डॉलर से बढ़ के तेरह डॉलर होते हुए देखें, हालांकि जो अनुमान था वो सोलह डॉलर के आसपास का था। रैडिको खेतान कंपनी की आय इक्कीस परसेंट से इस क्वार्टर में बढ़कर आती हुई देखिए, कामकाजी लेवल पे पैंतीस परसेंट की ग्रोथ है, मार्जिन बारह परसेंट से बढ़ के तेरह परसेंट और मुनाफा भी देखें तो उन्नीस परसेंट की ग्रोथ इस क्वार्टर में आती हुई नजर आई है। शोभा लिमिटेड जहां पे कंपनी की आय ग्यारह परसेंट से इस क्वार्टर में बढ़कर आती हुई दिखी, कामकाजी लेवल पे बीस परसेंट की गिरावट है, मार्जिन चौदह परसेंट से घट के दस परसेंट के रह गए और मुनाफा भी देखेंगे तो इक्कीस परसेंट की गिरावट आपको यहाँ पर भी नजर आएगी। नायका पर रखनी है नजर, कंपनी की आय में बाईस परसेंट की ग्रोथ आती हुई दिखी है, कामकाजी लेवल लेवल पे देखें तो मुनाफा अस्सी करोड़ पहुंचते हुए दिखा है, मार्जिन फाइव पॉइंट थ्री परसेंट पे मेंटेन किए, मुनाफा भी देखें तो छः करोड़ के आसपास इस क्वार्टर में आते हुए नजर आए। फ्यूजन माइक्रो पर रखिएगा नजर, अच्छे नतीजे यहाँ पे आते हुए दिखे, एनआईए छब्बीस परसेंट की ग्रोथ आपको नजर आएगी, मुनाफे में साढ़े तैंतीस परसेंट की ग्रोथ दिखी है। ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए देखे तो वहाँ पे भी सुधार है और नेट इंटरेस्ट मार्जिन भी एक्सपैंड हुए हैं, टेन पॉइंट नाइन परसेंट से बढ़ के इलेवन पॉइंट वन टू परसेंट के आसपास पहुंचते हुए देखिए। फैक्ट के नतीजे कमज़ोर हैं, कंपनी की आय चौदह परसेंट से इस क्वार्टर में गिरकर आती हुई दिखी, कामकाजी लेवल पे पैंतालीस परसेंट की आपको गिरावट दिखेगी, मार्जिन चार सौ बेसिस पॉइंट से गिर के आठ परसेंट के रह गए, मुनाफा भी देखे तो सत्ताईस परसेंट की गिरावट यहाँ पर भी आती हुई दिखी। कैमलिन फाइन साइंसेज पे भी रखनी है नज़र, कमज़ोर नतीजे यहाँ पे, कंपनी की आय सोलह परसेंट से इस क्वार्टर में गिरकर आती हुई दिखी, कामकाजी लेवल पे चौबीस परसेंट की गिरावट है, मार्जिन ग्यारह से कम होके छः परसेंट रह गए, मुनाफा और इस बार पिछले साल मुनाफा था तेरह करोड़ का, जो घाटा है बीस करोड़ के आसपास का। जमुना ऑटो नतीजे यहाँ पे आपको अच्छे नजर आएंगे लास्ट में, क्योंकि कंपनी की आय करीबन दस परसेंट से बढ़कर आती हुई दिखे, कामकाजी लेवल पे चालीस परसेंट की बढ़त है, मार्जिन भी दस परसेंट से बढ़ के तेरह परसेंट के हुए और मुनाफे पे चौंतीस परसेंट की ग्रोथ आपको दिखेगी।
ओके, ये है आपके लिए नतीजों का एक्शन। कुशल भी है हमारे साथ। कुशल, बताइए आपके पास कौन से नतीजे हैं?
गुड मॉर्निंग दीप। नतीजों में टीबीजेड यहाँ पर फोकस रखिए, नंबर्स ऑपरेशनली अच्छे दिख रहे हैं, हालांकि आय में दस परसेंट तक की गिरावट आई है, कामकाजी मुनाफे के लिहाज से तीस परसेंट की ग्रोथ है, मार्जिन भी इस वजह से फोर पॉइंट थ्री परसेंट से बढ़कर सिक्स पॉइंट टू परसेंट अब आते हुए दिखे हैं, मुनाफा साढ़े पाँच करोड़ से अब नौ करोड़ जा पहुंचा है। इमामी लिमिटेड नंबर्स अच्छे दिख रहे हैं, हालांकि मुनाफा करीबन तीन परसेंट गिरता हुआ दिखा है, कामकाजी मुनाफा बीस परसेंट की ग्रोथ दिखा रहा है, मार्जिन भी चौबीस परसेंट से बढ़कर सत्ताईस परसेंट हुए हैं, पर ऑफकोर्स जैसे कि मुनाफा है एक सौ चौरासी करोड़ से एक सौ अठहत्तर करोड़ पर कंपनी ने दर्ज किया है। साथ ही डालमिया भारत शुगर नंबर्स काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, मार्जिन्स तो आप देखिए वन पॉइंट थ्री परसेंट से सीधा अब नौ परसेंट जा पहुंचे हैं, मुनाफा बारह करोड़ से बढ़कर अब पचपन करोड़ का कंपनी दर्ज करती हुई दिख रही है और रेवेन्यू फ्रंट पर भी छब्बीस परसेंट की ग्रोथ है।
यही नहीं जी गुजरात स्टेट पेट्रोनेट जीएसपीएल इस पर भी फोकस रखिए। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर नंबर्स अच्छे दिख रहे हैं। मार्जिन 77.5 परसेंट के कंपनी के आए हैं। कामकाजी मुनाफा 22 परसेंट बढ़ा है और मुनाफे के लिहाज से भी 230 करोड़ से सीधा अब 532 करोड़ रुपए हो गया। हालांकि अन्य आय का भी यहाँ पर बड़ा सहारा है। एनएचपीसी नंबर्स कमजोर दिख रहे हैं। आय आय फ्रंट पर 12 परसेंट की गिरावट है। मार्जिन भी छियासठ परसेंट से 60 परसेंट हो गए हैं और मुनाफा भी ऑलमोस्ट फ्लैट रहा है पिछले साल के मुकाबले पंद्रह करोड़ पर। साथ ही यहाँ पर ईडी के पद पर सुधीर कुमार यादव नियुक्त होते हुए नजर आए हैं। पीजी इलेक्ट्रोप्लास्ट नंबर्स अच्छे दिख रहे हैं। मार्जिन 8.2 परसेंट हो गई है। आठ परसेंट से बढ़कर कामकाजी मुनाफा 40 परसेंट बढ़ा है। मुनाफा बहत्तर परसेंट ग्रो कर कर साढ़े बारह करोड़ पर अब कंपनी ने क्लॉक इन किए हैं। टीवीएस सप्लाई चेन नंबर्स थोड़े डिसअपॉइंटिंग है। मुनाफे से घाटे में आती हुई दिख रही है कंपनी। इसमें 49.5 करोड़ का घाटा कंपनी ने दर्ज किया है, लगभग 39 करोड़ के मुनाफे के मुकाबले। Margins on the other side six percent से बढ़कर 6.2 परसेंट से बढ़कर 8.2 परसेंट होते हुए दिखे हैं। आय फ्रंट पर साढ़े पंद्रह परसेंट की गिरावट है। तो टीवीएस सप्लाई चेन थोड़े से डिसअपॉइंटिंग नंबर्स हैं।
हम्म तो ये है आपके लिए कुछ नंबर्स का रिएक्शन। और भी कुछ नंबर्स हैं अरमान आपके पास और कुछ खबरें भी बताएं इनके बारे में?
बिल्कुल, कुछ नतीजों में पारस डिफेंस, यहाँ पर आपको नतीजे आए लगभग 10 परसेंट बढ़कर आई है, मार्जिन्स 25.3 परसेंट से फ्लैट ही रहे हैं, 25.3 परसेंट के आसपास आते हुए दिखे हैं और मुनाफा अगर आप देखें तो 11 परसेंट बढ़कर आता हुआ दिखा है। एच जी इंफ्रा आय लगभग 20 परसेंट बढ़ी है, मार्जिन्स 20.3 परसेंट से इंप्रूव होकर 23 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं, मुनाफे में भी आपको 17 परसेंट के आसपास का उछाल दिखेगा, तो नतीजे बढ़िया दिख रहे हैं। वीआरएल लॉजिस्टिक नतीजे कमज़ोर दिख रहे हैं, आय हालांकि अगर आप देखें साढ़े आठ परसेंट बढ़ी है पर मार्जिन्स में गिरावट आती हुई दिखी है, 14.2 परसेंट से गिरकर 13 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं और मुनाफे में भी लगभग पैंतीस साढ़े पैंतीस परसेंट की आपको गिरावट दिखेगी। उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज, यहाँ पर एनआईआई लगभग 28 परसेंट बढ़ी है और मुनाफे की बात करें तो मुनाफे में 12 परसेंट के आसपास की गिरावट आती हुई दिखी है। रेपको होम फाइनेंस, यहाँ पर एनआईआई लगभग साढ़े तेईस परसेंट के आसपास बढ़कर आती हुई दिखी है। जीएनपीए देखें या फिर एनएनपीए देखें, दोनों में गिरावट आती हुई दिखी है। एनएनपीए 2.75 परसेंट से गिरकर 2.16, 2.2 परसेंट पर आसपास क्यूओक्यू आते हुए दिखे हैं और निम्स भी जो है वो भी इंप्रूव हुए हैं, क्यूओक्यू 5.1 परसेंट से इंप्रूव होकर 5.4 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं। खबरों में बजाज फाइनेंस लिमिटेड, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है क्योंकि 6 नवंबर से क्यूआईपी खुला है और इशू प्राइस के लिए 9 नवंबर जो है बोर्ड बैठक है, उसके लिए अगर आप तय किया जाएगा। और अंत में लक्स इंडस्ट्रीज, यहाँ पर सेबी ने Lux Indus, Lux Industries insider trading के मामले में अंतरिम आदेश रद्द किया है। उदित तोड़ी सहित अन्य पर जो लगी पाबंदी है सेबी ने हटाई है। बैंक खातों पर लगा फ्रीज भी खत्म होता हुआ दिखा है।
ओके, ये है आपके लिए खबरें का एक्शन। फाइनल सेट ऑफ खबरें नुपुर बताएं इनके बारे में।
बिल्कुल, फोर्स मोटर्स जहाँ पे कंपनी का अपडेट आया अक्टूबर के महीने का, प्रोडक्शन देखें तो 30% ऊपर है, सेल्स डोमेस्टिक 8% से इस क्वार्टर में बढ़कर आते हुए दिखे और एक्सपोर्ट्स में भी देखेंगे तो साढ़े चार गुना की बढ़त यहाँ पे आपको दिखेगी। एंजल वन का भी बिजनेस अपडेट है, अक्टूबर में जो ग्राहक जोड़े उन, उसमें 4.2% की बढ़त आपको दिखी मंथ ऑन मंथ बेसिस में। एवरेज क्लाइंट फंडिंग भी देखें तो 16% की ग्रोथ यहाँ पे आती हुई नजर आई है। फंड एक्शन में ईपीएल लिमिटेड पर रखनी है नजर। कंपनी में आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड ने 2% हिस्सेदारी हिस्सेदारी घटा दी है। आ, पहले जो 7.36% हिस्सेदारी थी वो अब घटा के 5.32% की है। ओपन मार्केट के जरिए हिस्सेदारी घटाई है। एग्रोटेक फूड्स जहाँ पे टाटा म्यूचुअल फंड ने 0.14% शेयर्स खरीदे, 1 लाख शेयर्स खरीदे, उनकी हिस्सेदारी बढ़ती हुई नजर आई है। जुबिलेंट इंग्रेवा जहाँ पे DSP trustee DSP India fund ने 0.64% हिस्सेदारी खरीदी है, ओपन मार्केट के जरिए ट्रांजैक्शन किया गया। हाल ही में लिस्ट हुई सेलो वर्ल्ड, वहां पे प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट और रिलायंस कमर्शियल फाइनेंस ने करीबन देखेंगे तो 20 लाख शेयर्स खरीदे 800 के भाव पर। स्ट्राइड्स फार्मा पर भी रखनी है नज़र, क्योंकि प्रमोटर ने करीबन साढ़े नौ लाख शेयर्स 470 के भाव पर बेचे हैं और खरीदारी की है पैरिबस आर्बिट्राज फंड ने, जहां पे बायर जो है वो स्ट्राइड्स फार्मा में सामने आते हुए दिखे। और लास्ट में आईक्यू लाइटिंग, जहां पे गोल्डमैन सैक्स ने करीबन 6 लाख शेयर्स बेचे हैं 345 के भाव पर।
ओके, तो ये है आपके लिए सारे के सारा फंड एक्शन और आज की सारी खबरें भी। आइए फिर डालते हैं नजर ब्रोकरेजेस पर। एफआईआर मॉर्निंग आशीष, करिए शुरुआत आज की टॉप रिपोर्ट्स के साथ।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे पहले अगर आप देखें तो डिविस लैब यहाँ पर रिपोर्ट आई है जेफरीज की तरफ से, जहाँ पर रेटिंग को डबल डाउनग्रेड कर दिया गया है। पहले खरीदारी की राय दिया करते थे, अब होल्ड की रेटिंग दे रहे हैं। टारगेट प्राइस अगर आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा कट किया है, 4300 से सीधे घटाकर 3510 रुपये कर दिया है। 3507 रुपये का भाव चल रहा है। और मान रहे कि नतीजे अगर आप देखें तो थोड़े से अनुमान से कमज़ोर नजर आ रहे हैं और इसी के चलते ईपीएस के एस्टिमेट्स में भी इन्होंने करीब 15 से 18% की कटौती की है। वहीं गोल्डमैन सैक्स की बात करें तो न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा और जो टारगेट है इन्होंने 3775 से घटाकर 3600 कर दिया है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल यहाँ पर भी देखिए सिटी की रिपोर्ट का इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। डाउनग्रेड आ गया, पहले खरीदारी की राय थी, अब बिकवाली की राय है और जो टारगेट प्राइस है ये भी एक सौ दस रुपये से घटाकर 80 कर दिया है। छियासी सत्तासी रुपये के करीब का भाव चल रहा है। और ये मान रहे कि डोमेस्टिक स्टील प्राइस को लेकर कुछ कंसर्न्स है, वैल्यूएशन इन्हें उचित लग रही है, लेकिन अब तक का कंपेरेटिव परफॉर्मेंस इनका खास नहीं है। इसके चलते एबिटा के एस्टिमेट्स में इन्होंने 6 से लेकर 7% की कटौती कर दी है। एचपीसीएल यहाँ पर नतीजों का इम्पैक्ट देखेगा, जेफरीज की तरफ से आई है रिपोर्ट, अंडर परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है और जो टारगेट है इसे थोड़ा सा एडजस्ट किया है, 210 से बढ़ाकर 225 कर दिया, लेकिन स्टॉक चल रहा है दो सौ बासठ के करीब। और ये मान रहे कि एबिटा अगर आप देखें तो हायर इन्वेंट्री के चलते बेहतर यहाँ पर देखने को मिला था।
लेकिन ये मान रहे कि साल का अगला भाव हो सकता है कि इनके लिए थोड़ा सा कमजोर साइड पर देखने को मिले। भारत फोर्ज नतीजों के बाद यहाँ पर कल तेज रिएक्शन आपको देखने को मिला था। रिपोर्ट आई है सीएलएसए की तरफ से, बिकवाली की राय से आ, पहले अंडर परफॉर्म की रेटिंग थी, अब बिकवाली की राय दे रहे नौ सौ सत्तासी रुपये का भाव है। और सीएलएसए की रिपोर्ट मैंने देखी भी है और इनका तर्क यही है कि जिस प्रकार से स्टॉक में लगातार तेजी आई है इसके चलते इन्होंने रेटिंग को डाउनग्रेड किया है, कोई फंडामेंटल फैक्टर नहीं है। वहीं मॉर्गन स्टैनली की बात करें तो ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हुए ग्यारह सौ छिहत्तर के टारगेट के लिए। जेपी मॉर्गन ओवरवेट की रेटिंग दी है, लक्ष्य 1150 से बढ़ाकर 1205 कर दिया है, 1076 का भाव चल रहा है। और जेफरीज अंडर परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखे, मान रहे कि बेटा जो है पिछले साल के मुकाबले अगर आप देखें तो 45 परसेंट बढ़ा है, लेकिन इनके अनुमान से 8 परसेंट कम है और इसी के चलते जो इन्होंने रेटिंग दी अंडर परफॉर्म की, लेकिन टारगेट प्राइस इन्होंने भी थोड़ा सा बढ़ाया है, साढ़े सात सौ से बढ़ाकर साढ़े आठ सौ रुपये कर दिया है। एक्साइड इंडस्ट्री सिटी खरीदारी किराए दे रहे हैं और लक्ष्य दो सौ सत्तर से बढ़ाकर तीन सौ दस कर दिया है, दो सौ अड़सठ रुपये का भाव चल रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ बड़ा एक्शन। और कौन सी रिपोर्ट है Ashish?
Gland Pharma interesting report आई है नोमुरा की तरफ से, जहां पर अगर आप देखें तो रेटिंग को अपग्रेड कर दिया, पहले रिड्यूस की राय थी, अब न्यूट्रल की रेटिंग दे रहे हैं और टारगेट अगर आप देखें तो ग्यारह सौ सत्तावन से बढ़ाकर पंद्रह सौ सत्तर का कर दिया है। और ये मानने की नतीजा अगर आप देखें तो इनके अनुमान से काफ़ी बेहतर देखने को मिले। कामकाजी मुनाफे की बात करें, मुनाफे की बात करें, दोनों इनके अनुमान से बेहतर आंकड़ा आया है। जेफरीज भी खरीदारी की राय दे रहे हैं और जो लक्ष्य सोलह सौ चालीस से बढ़ाकर अठारह सौ कर दिया है। और ये मान रहे कि लगातार बिजनेस में अगर आप देखें तो मार्जिन इंप्रूव हो रहे हैं। वहीं गोल्डमैन सैक्स ने भी खरीदारी की राय दी है, लक्ष्य सोलह सौ पचासी से बढ़ाकर सत्रह सौ पचास कर दिया है। नायका यहाँ पर इंटरेस्टिंग रिपोर्ट्स आई हैं। मॉर्गन स्टैनली की तरफ से ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा एक सौ तिहत्तर के टारगेट के लिए। जेपी मॉर्गन ने अंडरवेट की रेटिंग के साथ अपना व्यू थोड़ा सा बदला है, टारगेट एक सौ छह से बढ़ाकर एक सौ पच्चीस कर दिया है। गोल्डमैन सैक्स न्यूट्रल की रेटिंग दे रहे एक सौ पैंतालीस के टारगेट के लिए। ब्रोकरेज हाउस में अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा बुलिश है जेफरीज, ये खरीदारी किराए देने दो सौ रुपये का टारगेट दिया, एक सौ सैंतालीस का भाव है। और मॉर्गन स्टैनली मान रही कि फैशन बिजनेस में अगर आप देखें तो कुछ प्रोग्रेस देखने को मिल रही है और जो ओवरऑल आउटलुक है, ट्रेंड्स हैं, वो भी यहाँ पर इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं। जेफरीज का भी मानना है कि रेवेन्यू जो का आंकड़ा है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पर आपको देखने को मिला है। मैक्वारी ने अंडर परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है एक सौ पच्चीस के लक्ष्य के लिए। जीएसपीएल सीएलएसए की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है और जो टारगेट है वो तीन सौ पैंतालीस से घटाकर तीन सौ तीस कर दिया। हालांकि इंटरेस्टिंग पॉइंट ये भी हाईलाइट करके बताया कि वैल्यूएशन अगर आप देखें तो काफ़ी सस्ती है। वरुण बेवरेजेस यहाँ पर भी नतीजों का इंपैक्ट रहेगा। सीएलएसए आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखे हुए लक्ष्य एक हज़ार तीस से बढ़ाकर एक हज़ार सत्तर कर दिया, नौ सौ छियालीस रुपये का भाव चल रहा है। और ये मान रहे कि लगातार ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली। जेफरीज खरीदारी किराए दे रहे हैं और लक्ष्य साढ़े नौ से बढ़ाकर ग्यारह सौ रुपये कर दिया है। थर्मैक्स सिटी बिकवाली के राय को बरकरार रखे हुए अंत में उन्नीस सौ छियासी रुपये के लक्ष्य और मान रहे कि एबिटा का जो आंकड़ा आया था करीब एट पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास का मार्जिन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिला, जिसके चलते ये बिकवाली के राय दे रहे हैं। हालांकि कमेंट्री अगर आप देखें तो पॉजिटिव है।
ओके, तो ये है आपके सारे के सारे ढेर सारी रिपोर्ट। आज तो बड़े अपग्रेड डाउनग्रेड, आशीष बड़े एक्टिव रहे हैं आज, बड़ी सारी रिपोर्ट्स लेके आए, वेरी वेल डन आशीष, बहुत बढ़िया। आइए एक्सपर्ट्स भी बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं आज, चलिए बिगुल के साथ करते हैं उनका स्वागत।
बंसल जी नहीं, बंसल जी नहीं, सॉरी बंसल जी, बंसल जी माफ कीजिएगा, गलती से आपका नाम बोल गया मैंने। हिमांशु जी सुप्रभात, शुरुआत करें सर।
सुप्रभात अनिल जी, सभी को सुप्रभात। अनिल जी, आप सुबह सुबह क्यों बंसल जी को आ, चार्ज फुल चार्ज कर रहे हैं?
बंसल जी को तो चार्ज करना पड़ता है रोज आने के बाद, तभी बंसल जी की तरफ से दमदार। आप देखना आज मतलब दो तीन पिक देंगे भैया पिक ऑफ द डे में। जी पहले, इसलिए मैंने कहा पहले आपसे ले लेता हूँ, बताएं सर।
जी अनिल जी, तो अनिल जी अगेन जैसा कि आ, कल कैश सेगमेंट से स्टॉक थे, आपने देखा कि कल स्मॉल कैप इंडेक्स में नया हाई बनता हुआ नजर आया, तो फोकस वहां है। ऑफ कोर्स खैर कल निफ्टी बैंक निफ्टी ने भी अच्छे ब्रेकआउट दिए, लेकिन मुझे लगता है कि कैश सेगमेंट के स्टॉक्स में स्मॉल कैप मिड कैप में काफी अपॉर्चुनिटीज हैं। तो वहीं से एक नहीं दो पिक ऑफ द डे है आज अनिल जी। पहली खरीदारी की राय है टाटा एलेक्सी में, जिसमें कल एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर, एक कप एंड हैंडल फॉर्मेशन का ब्रेकआउट आता हुआ नजर आया है। सात हजार आठ सौ तीस रुपए के आसपास का क्लोज है। यहाँ पे खरीदारी करके चलने की सलाह है। मुझे लगता है आठ हजार रुपए तक के टारगेट्स आज या कल तक आते हुए नजर आ सकते हैं। सात हजार सात सौ अस्सी के स्टॉप लॉस के साथ पहली पिक ऑफ द डे रहेगी टाटा एलेक्सी में। और अनिल जी, जो दूसरा खरीदारी का आइडिया है वो है पतंजलि फूड्स में, जिसमें हमने एक अच्छा मूव आता हुआ देखा था दो चार दिन पहले। स्टॉक ने एक सपोर्ट को रिटेस्ट किया और कल के सेशन में जिस तरह का क्लोज आता हुआ नजर आया है, ये स्टॉक भी मुझे लगता है आज एक अच्छी तेजी दिखा सकता है। तो चौदह सौ बीस रुपए के आसपास का कल का बंद है अनिल जी पतंजलि फूड्स, इसमें खरीदारी करेंगे तेरह सौ नब्बे के स्टॉप लॉस के साथ। चौदह सौ पचहत्तर और पंद्रह सौ रुपए के दो टारगेट्स के लिए पतंजलि रहेगा दूसरा पिक ऑफ द डे.
क्या बात है, दो कैश मार्केट के तगड़े स्टॉक्स लेकर आए हिमांशु जी आपके लिए। सुप्रभात बंसल जी, स्वागत है आपका भी। बताएं सर क्या करेंगे?
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी करेंगे सबसे पहले तो अनिल जी मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, बट ये सवाल Anil ji on a lighter note नहीं अनिल जी, एक सीरियस चीज है अनिल जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जो एक गाड़ी आती है ना क्रेटा आई टेन,
एक मिनट रुको, एक एक मिनट, एक एक एक, एक मिनट, एक मिनट, सीरियस नोट पे तो कैरेक्टर में घुसने दो, एक बार सीरियस होने दो। या फिर आप आ, मतलब वो शॉर्ट देने के पहले आदमी जो एक्टर है उसमें कैरेक्टर में घुसना चाहिए। जी बंसल जी पूछे अपना सवाल।
नहीं अनिल जी एक गाड़ी आती है ना, ये क्रेटा वगैरह आती है जो गाड़ियाँ, आई टेन, सेंट्रो, ये अनिल जी किस कंपनी की अनिल जी? मैं सिर्फ आपसे नाम जानना चाहता हूँ अनिल जी।
हुंडई।
हाँ अनिल जी देखिए, अब आपने भी हुंडई बोला, लेकिन देखिए बिग बी ने केबीसी के अंदर हुंडई को हंडई बोलना शुरू करा है।
तो वही सही है।
और अनिल जी हुंडई ने कंपनी का नाम चेंज कर दिया अनिल जी, हंडई कर दिया अनिल जी।
हाँ तो सही किया।
तो अनिल जी जिस तरीके से आप आजकल आईपीओ की कवरेज कर रहे हैं ना अनिल जी, जिस तरीके से प्रमोटर्स आपके आगे पीछे लगे हुए हैं, रिसेंटली अनिल जी अभी पिछले सप्ताह ही एक प्रमोटर जिसकी कंपनी को आपने बोला था कि भैया लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना, नॉट फॉर लिस्टिंग गेन, उसने अनिल जी लिस्टिंग पे जब नीचे लिस्टिंग हुई तो उस चीज को एक्नॉलेज करा और आपको धन्यवाद बोला था कि भैया अनिल जी आपने बहुत बढ़िया करा, लॉन्ग टर्म के लिए बोला। तो अनिल जी आप जिस तरीके से आजकल आईपीओ कंपनी को कवरेज कर रहे हैं, गोइंग एट अनिल जी आपने कभी किसी कंपनी का नाम ऐसे चेंज नहीं अनिल जी, कभी कंपनी का नाम चेंज कर दिया ना तो उसी तरीके से कंपनी भी नाम चेंज कर देगी अनिल जी।
मैं तो पहले से कर रहा हूं।
और ये इसलिए बोल रहा हूँ अनिल जी, आप ही बोलते हैं पता नहीं कब सरस्वती जी मतलब कि विराजमान हो और बोला हुआ सच हो जाए।
अच्छा।
ये अनिल जी हकीकत है, देखिए आपको भी नहीं मालूम हुंडई को नाम हंडई हो गया अनिल जी, सिर्फ बिग बी बिग बी के हुंडई को हंडई बोलने से अनिल जी।
तो मैं मेरे को मुझे हुंडई ने मुझे उससे कोई मतलब नहीं, हुंडई हुंडई हमारा तो जो बिग बी ने बोला वो सही है, बात खत्म।
हम्म करेक्ट,
अगर वो किस दिन राकेश को राकेश बोलेंगे तो हम राकेश ही मानेंगे उसको।
हाँ।
<laughs> जी कुणाल जी।
अनिल जी देखिए, मैं भी बिल्कुल यही कहने वाला था। अनिल जी आप कुछ भी चेंज करें बंसल जी के सलाह पर, राकेश जी का नाम बदलकर अनिल जी राकेश मत कर दीजिएगा।
हाँ।
जब से ये यूएस होकर आए हैं ये अपने आप को राकेश राकेश बुलवाना पसंद कर रहे हैं अनिल जी तब से, तो इसलिए अनिल जी इनको राकेश ही रहने दीजिएगा।
मैं कौन होता हूँ? हाँ हाँ, ओ इज it, very nice. देखो अब तो बिग भी करे तो करे, हम तो नहीं करेंगे। चलिए, हमारी इतनी एक्सेप्टेंस भी नहीं है, करें कोई माने नहीं तो फायदा क्या, जिस जो करे उसकी लोग माने, कंपनी बदल दे तो उससे बड़ी क्या चीज चाहिए। देखिए बहुत बढ़िया।
True, करेक्ट.
बस क्या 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 हंडाई, नहीं नहीं क्या वो हुंडई का क्या क्या हिंडे
Rakesh, Hyundai, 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 है ना, हिंडे,
क्या क्या बंसल जी क्या क्या नाम क्या हो गया?
हाँ जी।
हंडे, हंडई,
अनिल जी हंडई।
हंडई, ये इजी है, हुंडई तो और मुश्किल है।
अनिल जी ये दीप बताएंगे अनिल जी, मेरा थोड़ा प्रोनाउंसिएशन वीक है अनिल जी,
हंडे।
अच्छा, आप इतना तो प्रोनाउंस कर पा रहे हैं, लोग तो लोग तो ये शब्द भी नहीं बोल पाते प्रोनाउंसिएशन, आप इतना तो बोल रहे हो Bansal ji, keep it up, very nice.
मैं तो हिंदी में लिख के लाया हूं अनिल जी।
बताएं sir pick of the day.
Anil ji मेरा पिक ऑफ द डे है अनिल जी। देखिए जो मेरे मित्र कुणाल जी है ना, हफ्ते में एक बार छुट्टी लेते हैं, अभी बीच में हाथ उठा रहे थे, अपने आप को हीरो समझते हैं, तो उन्हीं को डेडिकेटेड है मेरा पिक। ये हीरो मोटर कॉर्प अनिल जी थर्टी वन सिक्सटी सिक्स के अराउंड चल रहा है, तीन हजार छियानवे, थ्री जीरो नाइन सिक्स का लगाना है स्टॉप लॉस, बत्तीस सौ सतहत्तर, थ्री टू सेवन सेवन के स्टॉप लॉस के लिए हीरो मोटर कॉर्प खरीदना है। और दूसरा कुणाल जी कल भरपूर काम करा है, एक एक बिगुल में दो दो कॉलें लिए हैं, तो आप भी थोड़ा सा आज एक्टिव हो जाएं।
ओके, बहुत बढ़िया। कुणाल जी को चार्ज अप कर चुके हैं बंसल जी। आइए तब तक अविनाश जी के पास चल के आते हैं। गुड मॉर्निंग सर, बताएं pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, uh, दो इन्वेस्टमेंट पिक्स है, एक तो टाटा मोटर्स है, मुझे लग रहा है कि टाटा मोटर्स करंट प्राइस पे काफी अट्रैक्टिव लग रहा है। एक तो जेएलआर का बिजनेस वापस uh, काफी स्ट्रांगली सेकंड क्वार्टर में बाउंस हो चुका है। कंपनी ने ये भी कहा है कि काफी significant amount of free cash flow ये जनरेट करेंगे। और दूसरी बात, domestic market की बात करें तो कमर्शियल व्हीकल, पैसेंजर कार का मार्केट में इन्होंने बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ मेंटेन किया है। टाटा मोटर्स के पास टाटा टेक्नोलॉजीज के भी काफी बड़े मात्रा में टाटा टेक्नोलॉजीज के शेयर, तो यहाँ पे जो वैल्यू अनलॉकिंग होगी उसका भी फायदा मुझे लगता है कि टाटा मोटर्स को तीसरे क्वार्टर में देखने को मिलेगा। हालांकि ये वन टाइम है, लेकिन ऑब्वियसली इनकी वैल्यू अनलॉकिंग से you know sum of total part जब हम करते हैं तब उसकी भी वैल्यू इनके मार्केट कैप में जुड़ेगी। तो मेरे ख्याल से अगर नजरिया कम से कम नेक्स्ट सिक्स ट्वेल्व मंथ्स का है, जो अभी दिख रहा है क्लियरली जेएलआर बिजनेस को देख के डोमेस्टिक कमर्शियल व्हीकल बिजनेस को देख के, तो कम से कम 725, 730 का एक नियर टर्म का टारगेट प्राइस बनता है। तो ये पहला लार्ज कैप स्टॉक मेरी तरफ से। और दूसरा अनिल जी, रियल एस्टेट स्पेस में एक छोटी कंपनी है जिसका नाम है अनंतराज लिमिटेड। ये दिल्ली बेस्ड, गुड़गांव बेस्ड कंपनी है। आ, मुझे लग रहा है कि इनका जो बिजनेस मॉडल है बहुत यूनिक है। इनके पास गुड़गांव में सौ, ऑलमोस्ट 200 एकड़ जमीन है। आ, करीबन यू नो अभी इन्होंने 3 नए प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए हैं जहां पे रेवेन्यू पोटेंशियल करीबन 4000 करोड़ है अगले 3 साल के लिए। और डेटा सेंटर का बिजनेस उन्होंने जो शुरुआत किया है, मेरे ख्याल से अगले 2 साल में ये डेटा सेंटर बिजनेस बहुत बड़ा रहेगा और यहाँ पे काफी कम प्लेयर्स है, तो इनके लिए डेफिनेटली एक अच्छा स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटिव पॉइंट बनता है। तो यहाँ पे भी मुझे लग रहा है कि 320, 325 का टारगेट प्राइस लेके यहाँ पे भी खरीदारी करनी चाहिए।
तो ये है आपके लिए अनंतराज और टाटा मोटर्स दोनों पर खरीदारी की राय। कुणाल जी मॉर्निंग सर, बताएं आपकी pick of the day.
Good morning Deepanshu, good morning Anil ji. देखिए सबसे पहले तो अनिल जी, ये जो बंसल जी का अनिल जी प्रयास चल रहा है ये आपको कन्विंस करने का कि काम सारा वो करते हैं, इसलिए जबरदस्ती अनिल जी कल एक एक दो दो कॉल दे रहे थे, मुझे पता लगा अनिल जी।
हाँ हाँ।
तो अनिल जी उससे आप कन्विंस नहीं हुए होंगे, मुझे पूरा विश्वास है। तो अनिल जी एक दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। अनिल जी
नहीं, मैं एक दिन में होता ही नहीं है, ये पूरा महीने भर चलेगा अगर ऐसा तब अलग अलग बात है ऐसा।
हाँ
<laughs> मतलब एक, एक दिन की स्टॉक की परफॉर्मेंस में थोड़ी हम डिसाइड कर लेते कि अच्छा है खराब, एक क्वार्टर से थोड़ी डिसाइड कर लेते कि फंडामेंटल अच्छे खराब है, ऐसा नहीं है।
हाँ सही बात है, करेक्ट, एग्जैक्टली।
बिल्कुल आप निश्चिंत रहिए, आप इसी तरह से एकदम आराम करते रहें, कोई टेंशन नहीं है। बंसल जी कर रहे हैं काम जी, बताएं। <laughs>
तो अनिल जी देखिए, ये सिद्ध करने के लिए कि मैं भी बराबर काम कर रहा हूं अनिल जी, आज मैं भी अनिल जी एक की जगह दो पिक्स लेकर के आया हूं अनिल जी।
हाँ,
तो दो खरीदारी की राय हैं। सबसे पहले तो अनिल जी एल एन टी में खरीदारी की राय है, जिसमें कि एक बड़ा अच्छा ट्रैक्शन हमने कल के ट्रेड में आते हुए देखा है, एक ब्रेकआउट भी हुआ है, एवरेजेस के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है और मोमेंटम अच्छा बना है। मुझे लगता है एल एन टी 3000 को पार करेगा। तो 2950 के स्टॉप लॉस से खरीदारी करके चले, 3050 पहला टारगेट और 3100 दूसरा टारगेट है एल एन टी में खरीदारी की राय है। दूसरी खरीदारी की राय है एक्साइड में, जिसमें जबरदस्त तेजी कल के ट्रेड में देखने को मिली, बड़ा ब्रेकआउट हुआ है चार्ट पर। तो एक्साइड को खरीद करके चलें, गिरावट में खरीदें, दो सौ तिरसठ रुपए पर स्टॉप लॉस रख ले। पहला टारगेट 275, दूसरा टारगेट 280 रुपए।
दो सौ पचहत्तर दो सौ अस्सी के टारगेट के लिए एक साइड में भी करें खरीदारी, ये राय आपके लिए आज।